इस वीडियो में हम देखेंगे base three to base two conversion. तो बेस थ्री का मतलब है इसमें थ्री डिजिट यूज होती हैं, जीरो, वन एंड टू, किसी भी नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए जो कि बेस थ्री में हो। उसी तरह बेस टू में टू डिजिट यूज होती हैं, जीरो एंड वन, किसी भी नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए बेस टू में। ठीक है, तो अब हम कन्वर्जन देखेंगे कैसे कन्वर्ट करेंगे हम एक बेस थ्री नंबर को बेस टू नंबर में। तो पहले इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे बेस थ्री का एग्जाम्पल हो गया टू वन पॉइंट जीरो, ये एक बेस थ्री नंबर है। अगर इसकी जगह यहाँ पर हम लगा देते हैं सेवन, तो एक बेस थ्री नंबर नहीं होगा क्योंकि इसमें सेवन हम यूज नहीं कर सकते। उसी तरह बेस टू का एग्जाम्पल देख लेते हैं, वन जीरो वन, ये एक बेस टू नंबर है। ठीक है, क्योंकि हमने इसमें टू ही डिजिट यूज करी है, जीरो एंड वन। अगर मान लिया यहाँ पर सिक्स आ जाता तो ये एक बेस टू नंबर नहीं रहता क्योंकि हम सिक्स यूज नहीं कर सकते इन बेस टू। ठीक है, तो मतलब सिर्फ टू डिजिट यूज कर सकते हैं, zero and one in base two, और थ्री डिजिट यूज कर सकते हैं, जीरो वन एंड टू। तो देखते हैं conversion from base three to base two. तो ये एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। ये बेस थ्री में नंबर है, आपको इसको बेस टू में कन्वर्ट करना है। तो कैसे करोगे, सबसे पहले इसे बेस टेन में कन्वर्ट कर लो, फिर बेस टेन से हम इसे कन्वर्ट कर लेंगे बेस टू में। तो फर्स्ट स्टेप क्या है, इसको कन्वर्ट करो बेस टेन में। तो हम पहले इसे बेस टेन में कन्वर्ट कर लेंगे, उसके लिए पहले इसे लिख लो ऐसे। ठीक है, तो अब आपको क्या करना है, इसे थ्री की पावर एन से इन सारी डिजिट को मल्टीप्लाई करते चलना है। तो डेसिमल से लेफ्ट साइड जाते हुए थ्री की पावर इंक्रीज होगी और राइट साइड जाते हुए थ्री की पावर डिक्रीज होगी। तो यहाँ से जीरो से स्टार्ट करेंगे, three to the power zero, three to the power one. अब राइट साइड जाते हुए डिक्रीज होगी तो जीरो से डिक्रीज होगी minus one, three to the power minus two. ठीक है, अब इन डिजिट को इनसे मल्टीप्लाई कर दो। ठीक है, तो अब इसे लिख लो, two multiply by three to the power one, one multiply by three to the power zero, one multiply by three to the power minus one, two multiply by three to the power minus two. अब ये जो नंबर आया इन सबको आपस में कर दो ऐड कर दिया, इसे सॉल्व कर लो। अब यहाँ पर आ जाएगा सिक्स, ये सिक्स आ गया यहाँ पर। यहाँ पर three to the power zero क्या होता है, वन हो जाता है, मतलब किसी की भी पावर जीरो हो तो उसकी वैल्यू वन हो जाती है। तो यहाँ पर आ जाएगा one multiply by one, one हो जाएगा, प्लस यहाँ पर आ जाएगा वन बाय थ्री, ये हो जाएगा two by three to the power two. तो इसे सॉल्व करके जब लिखोगे तो यहाँ पर आ जाएगा नाइन। ठीक है, फर्दर इसे सॉल्व कर लो तो ये सॉल्व करके आ जाएगा सेवन प्लस, इसको सॉल्व करोगे तो आएगा जीरो पॉइंट थ्री थ्री, इसे सॉल्व करोगे तो आएगा जीरो पॉइंट टू टू। ठीक है, तो आगे जब सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा सेवन पॉइंट फाइव फाइव। ठीक है, ये आ जाएगा आपका डेसिमल number system में, मतलब बेस टेन में आ जाएगा। अब आपको इसको कन्वर्ट करना है बेस टू में।
अब सेकंड स्टेप है, जो हमारे पास नंबर आया 7.55, ये है बेस 10 में। अब आपको इसको convert करना है बेस 2 में, ठीक है, तो कर लो। तो decimal से पहले जो नंबर है इसको आप लिख लो, इसको कर, इसको आप डिवाइड करते चलोगे 2 से, ठीक है। हमने यहाँ पर क्या करना है, इसको 2 से डिवाइड करते चलना है, क्वोशेंट यहाँ पर लिखना है, रिमाइंडर उसके सामने लिखना है। तो 7 को डिवाइड कर लो 2 से, 2 3 ज़ा 6, बचा 1, रिमाइंडर आ गया 1 और क्वोशेंट आ गया 3। तो क्वोशेंट आपको यहाँ लिखना है, रिमाइंडर यहाँ लिखना है, 1 आ गया। अब जो क्वोशेंट आया नया, इसको फिर से 2 से डिवाइड करना है, तो 2 से डिवाइड कर लो इसे, 3 आ गया, 2 से डिवाइड कर लो, 2 1 ज़ा 2, बचा 1, रिमाइंडर आ गया 1, क्वोशेंट भी आ गया 1। तो यहाँ पर आ जाएगा क्वोशेंट ये 1 और रिमाइंडर ये आ जाएगा इसके सामने यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर रह गया 1, इसको फिर से हम 2 से डिवाइड करेंगे। अगर ये यहाँ पर क्वेश्चन 2 से छोटा हो जाता है तो हम प्रोसीजर को यहीं स्टॉप कर देंगे। तो छोटा हो गया, 1 इज लेस देन 2, तो हम यहाँ पर स्टॉप कर देंगे और इस डायरेक्शन में नंबर को नोट कर लेंगे। तो नंबर आ गया हमारे पास 111, ठीक है, ये नंबर आ गया। ये किसका conversion है, इस 7 का। अब हमें पॉइंट के बाद का नंबर सॉल्व करना है, इसको convert करना है। तो पॉइंट के बाद जो नंबर है उसको लिख लो और उसको 2 से मल्टीप्लाई करते चलेंगे। तो 2 से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा, इसे सॉल्व कर लोगे तो आ जाएगा 1.10, ठीक है। फिर जो decimal के बाद जो नंबर है उसको फिर से आप 2 से मल्टीप्लाई करोगे तो सॉल्व करके आ जाएगा 0.20, ये आ गया। फिर जो decimal के बाद का जो नंबर है उसको आप 2 से मल्टीप्लाई करोगे और यहाँ पर आ जाएगा 0.40, ठीक है। अब यहाँ पर स्टॉप कर दोगे और इस सीक्वेंस में नंबर को नोट कर लोगे। कौन से नंबर को, ये जो decimal से पहले के नंबर है, ठीक है। तो इसको इस सीक्वेंस में नोट कर लोगे तो हमारे पास नंबर आ जाएगा 100 और इसके आगे लगा दोगे एक decimal पॉइंट। ये किसका conversion है, इस 0.55 का। और 7 का क्या conversion आया था, 111, और 0.5 का आया 0.100। तो इनको दोनों को एक साथ लिख दो तो क्या आंसर आ जाएगा हमारा टोटल, ये नंबर आ जाएगा। तो ये पूरा किसका conversion है, इसका। यह है बेस 10 से convert हो गया बेस 2 में, ठीक है। तो इस तरीके से आप convert करोगे। तो हमारे पास पहले एक बेस 3 नंबर था, क्या था, 21.12, ये बेस 3 नंबर था। इसको हमने convert करा बेस 10 में, तो क्या आया हमारे पास, 7.55। फिर हमने इसे convert करा बेस 2 में, तो बेस 2 में क्या सॉल्व करके आया, 111.100, ठीक है, ये नंबर आया। तो इस तरीके से हमने बेस 3 को convert कर लिया बेस 2 में। तो इस तरीके से आप convert करोगे from base 3 to base 2 number system. Thanks for watching.